भारत और पाकिस्तान के बीच मुकाबले की पाकिस्तान बैटिंग कर रही थी, लेकिन अब ऑल आउट हो गई है। 191 रन उसने बनाए हैं, एक रन का टारगेट दिया है। भारतीय टीम को एक रन का टारगेट दिया है। बाबर ने 50 रन बनाए, रिजवान ने उनचास रन बनाए हैं। कुलदीप-जडेजा की फिरकी का जादू चला है। बुमराह सिराज की रफ्तार ने कहर बरपा दिया और पाकिस्तान को एक रन पर ऑल आउट कर दिया है। देखिए भारतीय टीम जबरदस्त खेली है। यहां पर पाकिस्तान जिसका दिखाई दे रहा था पहले कि शायद 300 रन के ऊपर बना सकते हैं, लेकिन देखिए एक सौ इक्यानवे रन पर ही ऑल आउट कर दिया है। भारतीय टीम के सामने अब एक सौ बयानवे रन का लक्ष्य है, 192 बनाना है भारतीय टीम को। भारतीय टीम कैसे खेलती है आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन पाकिस्तान को जबरदस्त यहां पर मुश्किलों में डाल दिया भारतीय बॉलर्स ने। कुलदीप-जडेजा की फिरकी ने पाकिस्तान को घुटने पर ला दिया था, वहीं बुमराह और सिराज की रफ्तार ने भी कहर बरपा दिया। तो टीम इंडिया को एक सौ बयानवे रन का टारगेट है। बाबर ने 50 रन बनाए, रिजवान ने उनचास रन बनाया। तो ये दो बड़े खिलाड़ी। और इस वक्त हमारे साथ हमारे न्यूज हेड शरद द्विवेदी जी जुड़ गए हैं। आ, शरद जी देखिए, एक बड़ा टारगेट तो इसे नहीं कहा जा सकता। आ, लग रहा था पहले कि शायद हो सकता है कि 250 से 300 रन पाकिस्तान की बल्लेबाजी को देखकर लग रहा था, लेकिन 191 पर ऑल आउट कर दिया है। ये कहा जाए कि भारतीय बॉलर्स जो है वो कहर बरपाने में कामयाब रहे।
देखिए बिल्कुल, और पाकिस्तान की टीम उस प्रेशर को हैंडल नहीं कर पाई जिस प्रेशर का बड़े मैचों में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है, और वहां मैच में बेहतर प्रदर्शन का सबसे बड़ा जो बेस और आधार बनता है वो ये बनता है कि आप उस प्रेशर को क्या हैंडल कर पाते हैं। और पाकिस्तान की टीम ने फिर बताया कि बड़े मैचों की वो खिलाड़ी शायद नहीं है, और खासतौर से भारत के खिलाफ, क्योंकि सात मैचेस उसने वर्ल्ड कप में भारत से अब तक हारे हैं, और क्या ये आठवां होगा ये वक्त बताएगा कुछ ही समय बाद जब भारतीय टीम अपनी पारी खत्म करेगी। लेकिन इतना तय है कि 155 पर आपके दो विकेट होते हैं और 27 गेंदों में ही आप अपने पांच विकेट गंवा देते हैं, और एक सौ इक्यानवे पर, यानी आप सोचिए कि 155 पर आपके दो विकेट होते हैं और 191 पर पूरी टीम पवेलियन पहुंच चुकी होती है। ये बताता है कि बढ़िया शुरुआत, अच्छी शुरुआत, एक पार्टनरशिप की बात करें तो वो भी बनी, बाबर आजम बढ़िया खेले, रिजवान ने एक बढ़िया डिस्प्ले किया, आगे भी कोशिशें हुई, लेकिन निश्चित तौर पर भारतीय क्रिकेट टीम ने बेहतरीन प्रदर्शन किया है, खासतौर से कैप्टेंसी और जिस तरह से मोहम्मद सिराज पर जबकि बहुत महंगे रहे वो अपने इनिशियल ओवर्स में, लेकिन रोहित ने उन पर भरोसा किया और सिराज खरे, खरे उतरे और पहला उन्होंने ब्रेक थ्रू दिलाया भारत को। फिर हमने पीछे मुड़ के नहीं देखा, स्पिनर्स ने अपना रोल अदा किया, पेसर्स ने अपना रोल अदा किया और क्या तारीफ कम की जाए बुमराह की, क्या कमाल का बॉलर है ये। चाहे गेंद नई हो, गेंद पुरानी हो, पिच कैसी भी हो, लेकिन बुमराह बुमराह है, उनका तो बूम बूम करना जरूरी ही होता है। और कमाल की गेंदबाजी जड्डू करते हैं हमारे जडेजा, और उनको बहुत बढ़िया तरह से सपोर्ट दे रहे हैं कुलदीप। और इसी के बीच में अगर हम बात करें तो शार्दुल ठाकुर ने भी ठीक हाथ आजमाया और हार्दिक पंड्या एक सौ फीसदी ऑलराउंडर है जो हमेशा बीच में आता है, लेकिन कभी पार्ट टाइम बॉलर की तरह बिहेव नहीं करता। उसकी भूख विकेट लेने की हमेशा बनी रहती है। तो बहुत शानदार खेल दिखाया भारतीय बल्लेबाजों को। लेकिन देखिए, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ यह आत्मविश्वास हम पर शुरू के कुछ ओवर्स में भारी पड़ा था, जब दो रन स्कोर बोर्ड पर टंगे थे और तीन हमारे बल्लेबाज इंपॉर्टेंट पवेलियन जा चुके थे।
जी।
बहुत पाकिस्तान पूरे पूरा जोर लगाएगा अपनी गेंदबाजी से और शुरू के दस ओवर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होंगे।
जी जी। हम्म। हम्म। जी।
तो भारतीय टीम को आराम से टारगेट आराम से अचीव किया जा सकता है, कोई हड़बड़ी दिखाने की जरूरत नहीं है।
जी। जी।
और मुझे लगता है कि आज का ये दिन फिर एक इतिहास बनाने जा रहा है। चलिए इंतजार करते हैं। जी ललित जी।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि एक, एक और इतिहास बनने जा रहा है। भारतीय टीम यहाँ पर बहुत ज़बरदस्त खेलती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन शरद जी, अक्सर ऐसा देखा गया कि लो स्कोरिंग मैचेस में जो बाद में चेसिंग करने के लिए जो टीम आती है वो शायद वो उतनी हड़बड़ाहट दिखा देती है, उसको लगता है बहुत ही आसान सा टारगेट है, आसानी से अचीव किया जा सकता है। क्या आपको ऐसा दिखाई दे रहा है इस मैदान पर चेसिंग करना कम टारगेट है लेकिन फिर भी आराम से खेलना होगा?
बिल्कुल, देखिए गेंद अनइवन है। जैसे ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हमने पिच का बिहेव देखा था कि गेंद कभी नीचे रह जाती है और टर्न काफी कर रही है। ये बड़ी, क्योंकि जडेजा की कुछ गेंदें जिस तरह घूमी हैं वो बहुत जबरदस्त है, इसीलिए आपको यहाँ एलबीडब्ल्यू, आपको कई डिसीजन आपको एलबीडब्ल्यू के मिलते हैं और ये बताता है कि पाकिस्तान के तेज गेंदबाज एलबीडब्ल्यू ऐसी पिचों पे लेने में माहिर हैं, खासतौर से अगर हम आफरीदी की बात करें तो ये जो है फिर और भी जो उनके तेज गेंदबाज हैं वो भी कहीं पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है।
हम्म।
स्पिन में मैं जरूर कहूंगा कि ऐसा कोई अभी भारत की टक्कर का, चाहे कुलदीप की बात करें या अजय जडेजा की बात करें, उस टक्कर का कोई स्पिनर नहीं है। लेकिन इफ्तिखार फिर भी एक बहुत ही रन को बचाकर और नियंत्रित तरीके से स्पिन गेंदबाजी करते हैं। सावधान रहना होगा, बिल्कुल सावधान रहना होगा, क्योंकि अगर इनिशियल लेवल पर दो तीन विकेट निकल जाते हैं चुनौती गंभीर हो सकती है, उसका ध्यान रखना बहुत जरूरी है। जी
जी बिल्कुल शरद जी, और ख़ास तौर पर जब भारत और पाकिस्तान का के बीच अगर मुकाबला होता है तो निश्चित तौर पर रोमांचक जो है देखना चाहते हैं। चलिए आप हमारे साथ बने रहिए। हमारे साथ खेल संवाददाता दिलीप कापसे जी भी जुड़ गए हैं। दिलीप जी देखिए, हमने ये सोचा नहीं था पाकिस्तान की टीम जब भारत के सामने होती है तो लगातार ये लगता है कि भारत के सामने भी प्रेशर होगा, भारत के मन में भी प्रेशर होगा कि पाकिस्तान सामने है, पाकिस्तान के मन में भी प्रेशर होता है, क्योंकि आपस में जब ये दो टीमें खेलती हैं दर्शक भी उतने ही रोमांचक मैच को देखना चाहते हैं। लेकिन यहाँ तो कुछ ऐसा दिखाई नहीं दिया, 191 में ऑल आउट कर दिया। भारत का पलड़ा बहुत भारी दिखाई दे रहा है इस वक्त।
देखिए जो सेवन ज़ीरो का जो स्कोर था ना पहले से, ये यहाँ पर थोड़ा सा काम कर गया और एक प्रेशर पाकिस्तान ने इनिंग शुरू किया।
हम्म।
देखिए ओपनर्स ने रन्स किए हैं, शुरुआत में आउटफील्ड भी बहुत अच्छा जा रहा था, तेज था, आ, बाबर ने 50 किए हैं, रिजवान ने उनचास किए हैं, लेकिन ये जो प्रेशर है बड़े गेम का, ये पाकिस्तान जो है वो आ, झेल नहीं पा रहा है।
हम्म हम्म हम्म
वर्ल्ड कप में जो हिस्ट्री रही है आ, इंडिया के साथ, वो कहीं ना कहीं आड़े आ जाती है। ये जो आत्मविश्वास पाकिस्तान का नीचे गया वो यहाँ हमें देखने को मिला, क्योंकि अच्छे स्टार्ट के बाद भी यहाँ पर कम से कम अगर 240 250 कर लेती है अगर पाकिस्तान।
हम्म हम्म चलिए बिल्कुल जी दिलीप जी, हम इंदौर का रुख करेंगे और इंदौर में हमारे जो फैंस हैं वो क्या कुछ कह रहे हैं इस मैच के बारे में। अखिलेश सिंह हमारे साथ जुड़े हैं। अखिलेश, आपके पीछे जबरदस्त जो है वहां फैंस का जमावड़ा लगा हुआ है, क्या कुछ कह रहे हैं इस मैच में? 191 में ऑल आउट कर दिया है।
बिल्कुल ललित जी, जिस प्रकार का जो मैच का रोमांच है वो कहीं ना कहीं पर अब इंदौर में देखने को मिल रहा है। जिस प्रकार से एक सौ बावन वो एक सौ इक्यानवे पर पाकिस्तान को ऑल आउट कर दिया और कहीं ना कहीं पर जो भारतीय गेंदबाज है उन्होंने अपना कर्तव्य दिखाया और यही कारण रहा कि जो जश्न है, जो उत्साह है, जो दर्शकों में कहीं ना कहीं पर यहाँ पर देखते देखने को ही बन रहा है, क्योंकि हर एक जो दर्शकों के मुँह से एक ही शब्द निकल रहा है कि जीतेगा इंडिया, क्योंकि जिस प्रकार से जो भारतीय टीम के गेंदबाजों ने जो कारनामा किया है वो वाकई काबिल तारीफ है। तो ये छतों के ऊपर भी आप तस्वीरें सीधे दो देख सकते हैं किस प्रकार से जो भारतीय फैंस है वो कहीं ना कहीं पर उत्साह मनाते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि वर्ल्ड कप है, क्रिकेट का महाकुंभ चल रहा है और ऐसे में भारत और पाकिस्तान के बीच में जो मैच था वो कहीं ना कहीं पर यहाँ पर उसके बाद जो एक सौ बानवे, एक सौ इक्यानवे पर जो टीम ऑल आउट हुई है और उसके बाद जो जश्न है वो इंदौर में देखने को, को ही आ, मिल रहा है, क्योंकि राजवाड़ा पर जिस प्रकार से जश्न मनाया जाता है उसी प्रकार का जो जश्न है अब छप्पन दुकान के बाहर भी ये जश्न है वो कहीं ना कहीं पर देखने को मिल रहा है। तो कुछ एक प्रशंसक हम भी बात करेंगे किस तरह से देखते हैं, क्योंकि जो भारतीय गेंदबाज उन्होंने गजब अच्छा प्रदर्शन किया।
पैंतीस रन पे हमने छह विकेट गिरा दिए, ये सबसे काबिल तारीफ है इंडिया के लिए। और बॉलिंग का प्रदर्शन सबसे शानदार रहा, मजा आ गया, धूम मचा दी, इंडिया तो जीत गया फाइनल। ये है।
आप बताएं किस तरह से देखते हैं आज के मैच?
वन साइडेड है, इंडिया से वैसे भी पाकिस्तान कभी जीत ही नहीं सकता। आज तो हंड्रेड परसेंट इंडिया ही जीतेगा।
तो बिल्कुल कहीं ना कहीं पर जो इंडिया ही यहाँ पर जीतेगा। ये छोटे छोटे बच्चे हैं, ये देखो किस प्रकार से जो अभी ये जश्न यहाँ पर मनाते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। क्योंकि क्या नाम है आपका?
कुंज।
किससे उम्मीदें हैं आज? कौन है फेवरेट खिलाड़ी, कौन है?
विराट कोहली।
कौन भारत जीतेगा?
भारत।
बिल्कुल कहीं ना कहीं पर जो भारत ये जीतेगा। ये देखिए तिरंगा लिए जो प्रशंसक है वो यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं और ये जश्न है इंदौर में जो अलग ही तरह का यहाँ पर दिखाई दे रहा है, क्योंकि राजवाड़ा पर जो जश्न है वो जीत के बाद यहाँ पर देखने को मिलेगा। लेकिन जो जिस प्रकार से पहली इनिंग्स हुई है और पहली इनिंग्स के बाद जो भारतीय गेंदबाजों ने जो जिस प्रकार से जो गेंदबाजी की है और उसी का नतीजा रहा कि पाकिस्तान कहीं ना कहीं पर एक सौ इक्यानवे पर तिरतालीस ओवर में ऑल आउट हो गई और उसी का एक जश्न है यहाँ पर जो इंदौर में वो देखने को मिल रहा है। ललित जी।
चलिए अखिलेश बने रहिए हमारे साथ और हम देख पा रहे हैं किस तरह का जुनून है। दिलीप जी देखिए, भारत और पाकिस्तान के बीच का मुकाबला हो और अभी तो पूरा मैच भी नहीं हुआ है, केवल पाकिस्तान की इनिंग हुई है और 191 में ऑल आउट कर दिया। इसी बात को लेकर कितनी खुशी इंदौर में देखी जा रही है। देखिए अगर हम बात करें मैचेस की, टर्निंग पॉइंट कौन सा नजर आता है? क्योंकि हम देखें बाबर ने 50 बनाए, उनचास बनाए रिजवान ने। जब तक ये दोनों खेल रहे थे लग रहा था कि कहीं पाकिस्तान एक बड़ा स्कोर खड़ा कर सकता है। कहां आपको लगता है कि टर्निंग पॉइंट जिसको आप कह सकते हैं कि जहां लगा कि अब पाकिस्तान जो है नीचे गिरता जा रहा है?
देखिए, बाबर का आउट होना टर्निंग पॉइंट इस मैच का रहा है, क्योंकि 50 वो बंदा कर चुका था और बड़े स्कोर की तरफ बढ़ रहा था। अगर बाबर वहां पे विकेट नहीं जाता तो रिजवान के साथ अच्छी खासी पार्टनरशिप हो गई थी, दोनों ने अच्छे खासे रन बोर्ड पे कर दिए थे। अगर बाबर रह जाता तो रिजवान और वो कुछ एक ओवर्स की और स्ट्रेटेजी अगर बना लेते कि यार आराम से जाना है, लेकिन बाबर का आउट होना इंडिया के लिए बहुत बेहतर रहा। उसके बाद लगातार और दो बल्लेबाज आउट हुए, इफ्तिखार आउट हुए, शकील हुए, तो उसके बाद रिजवान जो है वो प्रेशर में आ गए और उन्होंने भी अपना विकेट फेंक दिया। अगर बाबर और रिजवान क्रीज पे रह जाते, थोड़े थोड़े ओवर्स और बिता लेते, तो यहाँ पे स्कोर पाकिस्तान का बेहतर हो सकता था। जैसे स्टार्ट मिला था ये एंड वैसा नहीं कर पाए।
हमने देखा टर्निंग बहुत जबरदस्त ले रहा था स्पिनर्स के लिए, देखें फास्ट बॉलर्स के लिए तो खैर स्विंग हो रहा था, लेकिन अगर देखें रिजवान के विकेट की बात करें, एक बार एलबीडब्ल्यू उसको दिया गया था लेकिन रिव्यू लिया, लेकिन उस रिव्यू में इतना टर्न हो गया कि वो स्टंप पे जाती हुई बॉल नहीं दिखाई दे रही। आपको लग रहा है कि ये बहुत ज्यादा टर्न कर रहा है यहाँ?
देखिए विकेट
मतलब कभी कभी तो फायदा होता है, लेकिन इस बार नुकसान हो गया क्योंकि पीडब्ल्यूडी सॉरी एलबीडब्ल्यू नहीं हो पाया था।
नहीं, आ, विकेट पर टर्न है, बिल्कुल टर्न है, और कुछ एक गेंदें जो जडेजा की घूमी उसने हैरान कर दिया था बैटर्स को। आ, लेकिन जब जब भारत रन चेस करने आएगा तो जैसे हम मान रहे हैं कि यार विकेट पर टर्न है तो क्या बहुत ज़्यादा इससे प्रॉब्लम होगी? आ, नहीं, आ, भारतीय जो बैटर्स है और ख़ासकर पाकिस्तानी स्पिनर्स उस तरह अभी प्रभावशाली नहीं रहे हैं पिछले मैचेस में, तो बहुत ज़्यादा चिंता की यहाँ पर बात नहीं है। यहाँ पे कुछ पार्टनरशिप की, भारत अगर दो अच्छी पार्टनरशिप कर लेता है ललित तो ये मैच वो आराम से कर लेगा। 192 का टोटल कोई ऐसा टोटल नहीं है जिसको लेकर किसी तरह की हड़बड़ी की, की जाए, या पिच ऐसा भी नहीं है कि कोई बहुत ज़्यादा अनइवन बाउंस हो, ये ठीक पिच है। यहाँ पर पाकिस्तान ने केवल हड़बड़ी में विकेट गंवाए हैं और भारतीय गेंदबाजों ने अच्छी गेंदबाजी की है। अगर वो टिकने की कोशिश करते, पहली बात तो ये कि थोड़ा कंफ्यूजन मुझे यहाँ लगा पाकिस्तानी बैटर्स के साथ, वो शुरुआत से ही मान के चल रहे थे कि 300 सवा तीन सौ का स्कोर यहाँ पे लगना चाहिए, जबकि मिड मिड ओवर्स में ये साबित हो गया था कि ये जो पिच है ये 300 सवा तीन सौ के लायक नहीं है, नहीं जाने वाली। यहाँ पे सवा दो सौ और ढाई सौ का स्कोर भी जो है वो भी फाइटिंग टोटल होता और वहां से ये लोग शॉर्ट रह गए।
हम्म हम्म हम्म
अगर ये लोग सवा दो सौ, दो सौ, ढाई सौ के आसपास जाते, सवा दो सौ, ढाई सौ के आसपास, तो एक फाइटिंग मैच हो सकता था।
हम्म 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 चलिए, हाँ, हमारे साथ न्यूज़ एडिटर शरद द्विवेदी जी भी जुड़े हुए हैं।
192 का स्कोर मैं नहीं मानता कि बहुत बड़ा स्कोर है।
शरद जी देखिए, एक दर्शक चाहता है कि एक रोमांच वाला मैच हो, इतने लो स्कोरिंग मैच में शायद दर्शकों को वो रोमांच देखने को नहीं मिले और दो दिन पहले तो लग रहा था कि यहाँ बारिश होगी, अब कम से कम बारिश नहीं हो रही है, मैच देखने को मिल रहा है और बढ़िया मैच देखने को मिल रहा है।
बिल्कुल देखिए, लेकिन cricket game of glorious uncertainties है, तो किसी भी चीज को आप लापरवाही से नहीं ले सकते और ना भारतीय टीम ऐसी कोई लापरवाही करेगी, क्योंकि कॉन्फिडेंस एक बड़ी चीज होती है, लेकिन वो कॉन्फिडेंस का सिक्का इस समय भारतीय क्रिकेट टीम के साथ है।
हम्म,
आ, दिलीप को भी याद होगा कि शारजाह का एक बहुत लो स्कोरिंग मैच था जिसमें हम ऑस्ट्रेलिया से बड़े कॉन्फिडेंस के साथ आ, बड़ी सफलताएं लेकर हम लौटे थे और शारजाह में पाकिस्तान के खिलाफ मुकाबले में हमने सिर्फ सवा सौ रन बनाए थे और पाकिस्तान की टीम को हमने 90 रन से पहले ही 87, 86 ऐसा स्कोर मुझे ध्यान आता है, हमने पूरी टीम को पवेलियन पहुंचा दिया था और वो मैच जीत लिया था, जबकि हमारा टारगेट देखकर कोई नहीं कह रहा था कि ये डिफेंडेबल टारगेट है। तो क्रिकेट में कुछ भी हो सकता है। देखिए, पाकिस्तान पूरी कोशिश करेगा कि उसने जो बैटिंग में निराश किया है तो बॉलिंग में वो एक कम से कम इस मैच में एक तनाव तो वो पैदा करे। भारत के जो टॉप बैटर्स हैं, जो लीडिंग बल्लेबाज हैं, चाहे रोहित शर्मा हो, चाहे केएल राहुल हो या विराट कोहली हो, किंग कोहली हो, उनको आउट करने की कोशिश करके वो एक तनाव जरूर पैदा करना चाहेगा। और पाकिस्तान को हमने ये देखा है कि जब भी इस तरह के मैचेस होते हैं तो इनिशियल लेवल पर वो बड़ी ही घातक गेंदबाजी करते हैं। इसीलिए भारतीय जो बैटर्स हैं उनको इनिशियली बहुत संभल कर बैटिंग करनी होगी। तनाव आप मत भूलिए, इक्वल साइड पर है, आप अपने होम ग्राउंड पर हैं, सवा लाख दर्शक इस समय ये मान रहे हैं, पूरा देश आप देख रहे हैं कि पहली पारी के बाद झूम रहा है और नारे लगा रहा है कि भारत जीत गया, जीत गया। ये प्रेशर लेकर भारत की टीम उतरेगी, इसलिए कोई भी चूक नहीं, आराम से गेटेबल स्कोर है। आप कोई आप पर दबाव नहीं है कि आपको तेज रन गति से रन बनाने हैं, छह साढ़े छह रन प्रति ओवर की तरीके से आगे बढ़ना है।
जी
हालांकि ये दबाव जरूर है कि आपको अपना रन रेट लो नहीं करना है, क्योंकि जब आप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो आपकी कॉम्पिटिटिव जो राइवल टीम्स हैं उनके साथ आपके रन रेट की तुलना होती है और कई बार सेमीफाइनल में आप चूकते हैं उसकी वजह से, तो
एक सवाल यहाँ पे ये बनता है मुझसे कि अब पाकिस्तान की स्ट्रेटेजी क्या होगी, ये मुझसे बनाएगा।
बिल्कुल
ध्यान रखें। बाकी लग तो रहा है कि ये आज का दिन भारत का है।
बिल्कुल, और ये जुनून भी बता रहा है जो दर्शक देख रहे हैं, जो अलग-अलग क्षेत्रों से हमारे संवाददाता बता रहे हैं, वो भी बता रहा है। और हम दिलीप जी का भी हम रुख करेंगे। दिलीप जी देखिए, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कहीं कहीं नहीं जा सकती है, अभी लगातार जो है बदलती जा रही है चीज़ें।
तो, तो चीजें लगातार बदलती जा रही हैं। देखिए, अब पाकिस्तान की रणनीति क्या होनी चाहिए, क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए?
देखिए, पाकिस्तानी नज़रिए से बहुत बड़ा स्कोर उनके बॉलर्स के सामने नहीं लगा के दिया है बैटर्स ने, तो सारी जिम्मेदारी जो है वो उनके गेंदबाजों के ऊपर है। यहाँ पाकिस्तान चाहेगा कि जैसा ऑस्ट्रेलिया के मैच में भारतीय पारी को शुरुआत में टॉप ऑर्डर को दबाव में लाया गया था, तो शाहीन के ऊपर खासकर ये जिम्मेदारी है कि वो भारतीय बल्ले शुरुआती बल्लेबाजों को दबाव में रखे और कुछ विकेट्स पाकिस्तान को निकाल के दे।
हम्म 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 जी
अगर शुरुआत में कुछ विकेट्स अगर पाकिस्तान निकाल देता है तो यही दो एक सौ बयानवे का जो टोटल है वो आराम से सवा दो सौ ढाई सौ का बना लेगा पाकिस्तान, अगर शुरुआत में एक दो सफलताएं ले लेता है तो।
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि भारत के साथ एक और चीज आप देखिए कि विराट को गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर और केएल राहुल, ये एक ही तबीयत के बल्लेबाज हैं।
हम्म हम्म हम्म
और भारतीय टीम में हम बहुत लंबे समय से महसूस कर रहे हैं कि चारों एक ही तबीयत के बल्लेबाज हैं और एक जो गेम चेंजर बल्लेबाज होना चाहिए, जैसे सूर्या को मैं जब प्लेइंग इलेवन हो रही थी तब भी मेरी ये बात थी कि प्लेइंग इलेवन में सूर्या होना चाहिए था, तो ये एक ही तबीयत के गेंदबाज है, बल्लेबाज है, तो इनको भी दबाव में लाया जा सकता है।
हम्म हम्म देखिए देखिए तस्वीरें आ रही हैं, ये तस्वीरें आ रही हैं, हमारे फैंस जो क्या कुछ कह रहे हैं, आइए वो भी सुन लेते हैं पहले।
सॉरी आशुतोष। होना ही था, इंडिया जीतने ही वाली है आज और इंडिया जीतेगी आज। यस, रोहित एंड कोहली।
और इस वक्त हमारे साथ हमारे क्रिकेट एक्सपर्ट भी जुड़ गए हैं, प्रत्यय तिवारी जी। प्रत्यय जी, स्वागत करते हैं आपका बंसल न्यूज़ पर और आपसे जानना चाहेंगे, ये जो मैच चल रहा है, इतना लो स्कोरिंग मैच तो दिखाई नहीं दिया था, क्या कारण आप समझ रहे हैं इस वक्त और भारत की स्थिति कितनी मजबूत मान रहे हैं?
देखिए, बेहद बेहद मजबूत, क्योंकि जिस तरीके के प्रदर्शन की उम्मीद रही थी पाकिस्तान के बल्लेबाजों से, जो एक बहुत बड़े मैच से वो जीत के आ रहे थे श्रीलंका के खिलाफ, उसके सामने उतना खराब वो नहीं उतर पाए।
हम्म
और बहुत तारीफ करनी होगी गेंदबाजों की, जिस तरीके से उन्होंने कोलैप्स करवाया पाकिस्तान को। एक समय पे साझेदारियां बनी वहां पर कुछ, लेकिन 155 पे दो से अगर आप एक सौ इक्यानवे पे ऑल आउट होते हैं तो कहीं ना कहीं आपने खराब बल्लेबाजी करी है, यही दर्शाता है वो। और मुझे लगता है भारत पूरी तरीके से काबिज इस समय पर मैच में, और बल्लेबाजों को आकर के सूझबूझ से थोड़ा खेलना होगा, क्योंकि जब वो आएंगे शुरुआती जो समय होगा, शाहीन अफरीदी है उनके पास में, हैरिस रऊफ है, तो उनके खिलाफ थोड़ा सा संभल के खेलना होगा।
ब्रेकिंग हटाने को बोलो।
और मुझे लगता है क्योंकि छोटा स्कोर है और समय बहुत है यहाँ पे, तो एक भारत के लिए बहुत अच्छा ही एक अपॉर्चुनिटी है, एक बहुत अच्छा मौका है कि वो अपने नेट रन रेट को भी इस बड़ी जीत दर्ज करके यहाँ पर एक उसको भी एक बूस्ट दे सकते हैं।
प्रत्यय जी, बहुत स्विंग हो रही है, अच्छी खासी स्विंग हो रही है यहाँ पर, आपको क्या लगता है कि क्या ये पिच की प्रॉब्लम है, इस पिच पर रन बनाना मुश्किल है, भारत के सामने भी ये मुश्किलें आ सकती है, या फिर भारतीय गेंदबाजों का ये करिश्मा था कि जो कम लो स्कोरिंग मैच बना दिया इसको?
जी, मुझे लगता है कि मिश्रण था, अच्छी गेंदबाजी और खराब बल्लेबाजी दोनों का ही, क्योंकि जिस तरीके से अप्लाई करना चाहिए था बल्लेबाजों को कहीं ना कहीं वो करने में वो असफल रहे और साझेदारियां बनाना बहुत जरूरी हो जाता है।
जी
जब आप लगातार विकेट गंवाते हैं तो बहुत महत्वपूर्ण होता है कि आप कुछ साझेदारियां बनाएं, लेकिन कोई भी बल्लेबाज वहां पर टिक नहीं सका।
जी जी जी
लेकिन हाँ, जरूर बल्लेबाजों को भारत के भी ध्यान रखना होगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ही जैसे हमने देखा था कि शुरुआत में अगर आप जल्दी विकेट गंवा देते हैं दो तीन तो दबाव फिर आपके ऊपर भी वापस आ सकता है।
चलो हम्म
तो मुझे लगता है कि बहुत जरूरी होगा कि भारत अच्छी साझेदारी शुरुआत में करे।
चलिए पर जी
रोहित शर्मा भी अच्छे फॉर्म से आ रहे हैं अफगानिस्तान के खिलाफ शतक बना के, तो मुझे लगता है कि उनका एक बहुत अहम रोल रहेगा।
चलिए बिल्कुल सर,
शुभमन गिल भी लौटे हैं, तो ओपनिंग पार्टनरशिप पर काफी जिम्मेदारी रहेगी यहाँ पर।
चलिए बहुत बहुत शुक्रिया प्रत्यय जी बंसल न्यूज़ से बात करने के लिए। तो निश्चित तौर पर भारतीय टीम के सामने बहुत सारी चुनौती ये कह सकते हैं, क्योंकि प्रेशर वाला मुकाबला होता है। लेकिन इंदौर का भी हम रुख कर लेते हैं, जो हमारे फैंस हैं वो लगातार जो जुनून दिखाई दे रहा है इंदौर में, तो वो तस्वीरें भी आएंगी, वो भी दिखाएंगे। लेकिन देखिए अखिलेश सेन हमारे साथ जुड़ गए, हमारे संवाददाता। अखिलेश, आपके पीछे हम देख रहे हैं जबरदस्त उत्साह है, जुनून दिखाई दे रहा है। हालांकि जब भी भारत और पाकिस्तान के बीच मुकाबला होता है तो लोग ऐसे ही दिखाते हैं, लेकिन आप कुछ किसी से बात कर सकते हैं, वहां किस तरह की तस्वीरें सामने आ रही हैं?
बिल्कुल ललित जी, नरेंद्र मोदी, हैदराबाद का नरेंद्र मोदी वो स्टेडियम और उसके बाद जिस प्रकार से जो बॉलरों ने कहीं ना कहीं पर जो करतब दिखाया है उसका ही एक नतीजा है कि यहाँ पर जो जश्न का जो माहौल है वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है। भारत माता की जय जयकार के साथ कहीं ना कहीं पर जो फैंस है यहाँ पर जो जय जयकार है वो करते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि भारतीय गेंदबाजों ने एक अहम भूमिका निभाई है इस पूरे मैच में और उसके बाद पाकिस्तान को एक सौ इक्यानवे पर ऑल आउट कर दिया। कुछ फैंस हैं, किस प्रकार से देखते हैं, किस प्रकार का जोश है, कितना उत्साह है आज के मैच को लेकर,
बस इंडिया जीतेगा।
आप बताएं किस प्रकार की जोश है, किस प्रकार का उत्साह है?
बहुत उत्साह है, जैसा आप देख रहे हो, इतना उत्साह आपने इंडिया पाकिस्तान के मैच में ही आपको मिलेगा और कहीं नहीं मिलेगा।
कहीं ना कहीं पर जो बॉलरों ने जो एक प्रदर्शन किया है, जिसमें जडेजा की बात कर लिया जाए, फिर जसप्रीत बुमराह की या फिर सिराज की, KuldeepYadav की, किस प्रकार से देखते हैं आप? क्योंकि एक इनिंग्स हुई अभी, बॉलिंग उनकी भी
वो तो पहले से ही पता था, ये तो होना ही था कि हमारे जो बॉलर हैं उनको इतने 200 रन भी टच नहीं करने देंगे और जो पूरे विकेट है वो 200 से ज़्यादा हम 20 ओवर 25 ओवर में ख़त्म कर देंगे मैच।
बिल्कुल कहीं ना कहीं पर 20 ओवर 25 ओवर में यहाँ पर जो मैच है वो खत्म करने की यहाँ पर बात कही जा रही है, क्योंकि विराट कोहली जिस प्रकार से फॉर्म में लौटे हुए हैं अफगानिस्तान के खिलाफ, जिस प्रकार की उन्होंने पारी खेली थी, रोहित शर्मा भी कहीं ना कहीं पर फॉर्म में दिखाई दे रहे हैं और उस यही उम्मीद है फैंसों की कि जिस प्रकार से जो भारतीय टीम फॉर्म में चल रही है तो उसी को देखकर लग रहा है कहीं ना कहीं जब टीम है वो अब अपना परचम लहराएगी और वो नरेंद्र मोदी स्टेडियम कहीं ना कहीं पर भारत माता की जय जयकार से गूंजता हुआ दिखाई भी देगा।
जी चलिए, बिल्कुल अखिलेश लगातार बनी रही हमारे साथ।
और यही।
हम दर्शकों का ये जुनून लगातार देखना चाहेंगे, क्योंकि जब तक भारत जीतता नहीं तब तक इस मैच में रोमांच बना रहेगा। अब ये दिलीप जी ये बताएं, क्योंकि निश्चित तौर पर आप बैटिंग आनी भारतीय टीम की, लेकिन अगर हम गेंदबाजी की बात करें, आपको क्या लगता है स्पिनर्स ज्यादा प्रभाव दिखा पाए या फास्ट बॉलर्स? क्योंकि सिराज जो हमने देखा रन ज्यादा दिए उसने, लेकिन किफायती नहीं रहे उतने, लेकिन विकेट टेकर तो है।
देखिए, सिराज ने पिछले दो मैचों में बहुत अच्छे नहीं रहे थे सिराज के लिए।
हम्म हम्म
आज भी जब शुरुआत में उसको तीन बाउंड्री पड़ी शुरुआती ओवर में ही, हाँ, तो ऐसा लगा कि सिराज की रिदम आज भी जाने वाली है, लेकिन उन्होंने बहुत जल्दी अपने आप को संभाला और hats off to Rohit Sharma, उन्होंने अपने फ्रंटलाइन गेंदबाज पे भरोसा रखा और आगे के ओवर्स उन्हें दिए।
हाँ, तब लग रहा था। हम्म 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 हम्म
जैसे ही शुरुआती झटके भी लगे हैं, जब आ, पाकिस्तान को जब भी झटके लगे उन्होंने फ्रंटलाइन गेंदबाजों को लाया।
हम्म हम्म
सिराज ने अपना एकदम अपनी जो अनुभव है उसका काम लिया, जोश का, और लगातार विकेट लिए है लगातार।
हम्म
और मुझे लगता है सिराज के साथ कुछ चीज़ों पे अभी गौर करने की बात है कि अभी तक उनका जो करियर रहा है उसमें उन्हें बहुत ज़्यादा पिटाई नहीं पड़ी है, आईपीएल को छोड़ दिया जाए तो।
हम्म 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 हम्म
उन्होंने हमेशा जो है ना फ्रंट से आके पूरे जोश के साथ और दबाव डाला है बल्लेबाजों पे।
हम्म हम्म चलिए जी
अभी दो तीन मैच उनके लिए जब अच्छे नहीं गए तो ऐसे में समझ में आया कि यार ये किस कैलिबर का गेंदबाज है।
बिल्कुल। और खास तौर पर अगर जो कप्तान है वो किस तरह का भरोसा दिखाते हैं उस पर भी बहुत कुछ डिपेंड करता है कि हमारे खिलाड़ी कैसा प्रदर्शन करते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
इस वक्त हम भोपाल का भी रुख करते हैं। भोपाल से हमारे संवाददाता सूरज शर्मा जुड़ गए हैं। सूरज, भोपाल में किस तरह का रिस्पॉन्स दिखाई दे रहा है? ऐसा एक इनिंग हो चुकी है, अभी दूसरी इनिंग बाकी है, लेकिन बहुत लो स्कोरिंग मैच है। पाकिस्तान को 191 में हमने सिमेट दिया है और 192 का टारगेट है। वहां किस तरह का रिस्पॉन्स आपको दिखाई दे रहा है?
देखिए बिल्कुल, खासतौर से यहाँ भी हम देख रहे हैं तमाम युवा है वो क्रिकेट खेलते हुए नजर आ रहे हैं, हालांकि मोबाइल पे जरूर स्कोर ले रहे हैं।
हम्म
सर, एक सौ इक्यानवे का टारगेट दिया है भारत को, ऑल आउट टीम की है, पहली बार ऐसा होगा हो कि इतने कम स्कोर पर पूरी टीम को ऑल आउट किया गया।
ये अपने ये जो है अपने भारतीय टीम के पेसर्स की ताकत है और बॉलर जो इंडिया अपने है वो उसी का नतीजा है हमने 191 पे उनको रोका हुआ पूरा।
क्या लगता है कौन कौन से जो अच्छे बॉलर्स हैं, खासतौर से हमारे बैट्समैन हैं, अब वो स्कोर को चेस करेंगे, कौन कौन से ऐसे बैट्समैन आपको नजर आते हैं?
चेस करने के लिए शुभमन गिल है, विराट कोहली है, रोहित शर्मा है, हार्दिक जडेजा है, है ना, दोनों ये इतने लोग हैं तो मेरे को लगता नहीं कि वहाँ तक नीचे डाउन तक जाएगा। रोहित, विराट, शुभमन गिल, यहाँ तक हम लोग चेस कर लेंगे।
क्या लगता है कौन से खासतौर से, चाहे विराट कोहली की बात करें, रोहित शर्मा की बात करें, शुभमन गिल, एक सौ बानवे का स्कोर है तो किसके बल्ले से रनों की झड़ी निकलेगी और क्या लगता है इस छोटे से रन रेट पर खासतौर से कोई स्कोर मार सकता है?
भारत को सावधानी क्या बरतनी चाहिए चेजिंग?
मुझे ऐसा लगता है इसे छोटे से स्कोर पे है, भले कम स्कोर है लेकिन विराट कोहली जो हमेशा रन बनाते हैं तो इस बार भी वो पाकिस्तान के खिलाफ रन बनाएंगे। रोहित शर्मा ने पिछले मैच में सौ बनाई है तो वो भी रन बना सकते हैं। तो ऐसा है कि बना तो सकते हैं, टीम टीम गेम है वो, हर सब लोग टीम मिलके बनाएंगे तो सब बनाएंगे।
खासतौर से हमारे बॉलर की बात करें, चाहे सिराज की हो, बुमराह, हार्दिक, कुलदीप, रविंद्र जडेजा, सबने दो दो विकेट लिए, तो इस बार आप देखें बॉलिंग लाइन बहुत जबरदस्त रहेगी, हर एक बॉलर ने कम से कम दो दो विकेट झटके हैं।
जी हाँ, ये तो है क्योंकि वो विकेट भी ऐसा था आज, आज का स्लो स्कोरिंग मैच भी होता है क्योंकि विकेट से लो रह रहा था बॉल। सबने अच्छा बॉल डाला है, सिराज ने भी अच्छा डाला है, बुमराह ने भी अच्छा डाला है, सबने अच्छा अपना कंट्रीब्यूशन दिया है।
पाकिस्तान की तरफ से बात करें तो खासतौर से बाबर आजम जो कप्तान 50 हुई, ऐसा लग रहा था कि वो कहीं ना कहीं जमे रहेंगे क्रीज पर तो वो स्कोर बढ़ा सकते हैं, शायद ये 192 की जगह हो सकता है स्कोर और बढ़ जाता।
हाँ, ऐसा होता है, लेकिन कभी-कभी नहीं हो पाता है। बैट्समैन अच्छा खेलता है, बैट्समैन के बैट पे अच्छी लगती है, लेकिन कभी-कभी बाय लक नहीं हो।
बिल्कुल सूरज, देखिए वाकई जुनून है और अपने अपने हिसाब से जो है इस मैच का विश्लेषण भी कर रहे हैं, क्योंकि फैंस जो है वो अपने हिसाब से मैच देखते हैं और उनकी खैर जो अगर फैंस है तो चाहेंगे कि भारत जीते। आपको क्या लगता है भारत ने क्या सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि अब मुकाबला जो है भले ही दिखाई दे रहा है कि भारत के हाथ में, लेकिन सावधानियां तो बरतनी होगी। लो स्कोरिंग मैच है, कुछ भी हो सकता है, जैसे कि शरद जी कह रहे थे।
ओवर कॉन्फिडेंस से बचना चाहिए, अति आत्मविश्वास जो है।
<laughs> जी
पाकिस्तान ऐसी टीम है जो आखिरी समय तक हार नहीं मानती और ख़ासकर उनके गेंदबाज जो है हमेशा अपनी जिम्मेदारी निभाते हैं।
जी हम्म
जब बल्लेबाज अच्छा परफॉर्म नहीं करते हैं तो वो फ्रंट से आकर अटैक करते हैं, आक्रमण करते हैं।
हम्म
और हमने ये देखा, ये पाकिस्तान वो टीम है जिसने 120, 130, 150 का टारगेट भी जो है वो बचाया है और बहुत जुझारू खिलाड़ी हैं ये। और भारत अगर यहाँ से सावधानी से चले, किसी तरह का ओवर कॉन्फिडेंस ना ले और रन अ बॉल भी अगर खेले या शुरुआत में कुछ बहुत ज़्यादा रन शाहीन को नहीं भी आते हैं तो भी मैच में भारत बना रहेगा। अगर आ, हमारी ओपनिंग जो पार्टनरशिप है वो 10-12 ओवर आराम से निकाल दे तो भारत इस मैच में बहुत आगे चला जाएगा।
हम्म
लेकिन शुरुआती अगर झटके लगते हैं, पाकिस्तान अगर शुरुआती झटके भारत को देता है तो फिर एक बार फिर मिडिल ऑर्डर पर जिम्मेदारी आ जाएगी और मिडिल ऑर्डर कितनी बार भारत को बचाएगा, थोड़ा सा टॉप ऑर्डर की भी जिम्मेदारी है कि अच्छे हाँ स्पेशलिस्ट बॉलर्स के सामने, अच्छे बॉलिंग अटैक के सामने कुछ अच्छा परफॉर्म करके दिखाए तो ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, बहुत आराम से ये मैच जीता जा सकता है, बस ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना है।
हम्म ये भी ये भी ये भी बड़ी बात है क्योंकि हम पिछले मैचों में देख रहे हैं। जी जी हम्म जी चलिए हम शरद जी का भी रुख कर लेते हैं। न्यूज़ हेड हमारे शरद द्विवेदी जी जुड़े हुए हैं। शरद जी देखिए, टी ट्वेंटी में जो हार हुई थी वो आज भी हमारे जहन में ताज़ा है, क्या आप भारत उसका बदला ले सकता है?
देखिए, हर दिन नया होता है और हर दिन नई शुरुआत होती है।
हम्म
जैसे हम याद नहीं रखना चाहते, चाहे कितना अच्छा दिन भी हमारा क्यों ना हो और कड़वा दिन भी क्यों ना हो, उसी तरह मुझे लगता है कि कोई भी, हम जरूर उसका विश्लेषण मीडिया में या फैन होने के नाते हम उसको बदला ले लिया, बदला पूरा हो गया, लेकिन यहाँ कोई बदलापुर नहीं होता, हर दिन नया है। और मैं फिर कहूंगा कि देखिए, मैच अभी किस तरह से आगे बढ़ेगा ये भी देखना बहुत दिलचस्प होगा। अभी हम सब ये बिल्कुल मानकर बैठे हैं कि सारी चीजें बहुत बेहतर होने वाली हैं और होंगी भी, होना भी चाहिए, लेकिन फिर भी जब तक मैच फिनिशिंग एंड तक नहीं आता है, आ, मुझे ये लगता है कि ये तमाम चीजें तब तक के लिए पेंडिंग ही रहें तो ज्यादा बेहतर है। लेकिन इतना जरूर है कि पाकिस्तान उम्मीदों के, अपने फैंस की उम्मीदों के अनुरूप प्रदर्शन नहीं कर पाया। जो मैं फिर दोहराऊंगा कि 155 पे 2 विकेट और 27 रन गंवाकर आपने पांच विकेट और गंवा दिए थे। तो ये बताता है कि आप बड़े मैचों का प्रेशर नहीं हैंडल कर पाते हैं और यही बड़ी वजह रही। नहीं तो आज आप जैसा दिलीप कह रहे थे कि आज अगर स्कोर बोर्ड पे 240 रन होते तो हम यही बात कर रहे होते अभी कि पिच की कंडीशंस को देखते हुए जहां गेंद धीमे आ रही है, टर्न हो रही है, वहां हम कह सकते हैं कि ये कठिनाई होगी और ये मुश्किल बढ़ेगी भारतीय टीम के लिए।
जी।
जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे शरद जी। और अब हम फिंगर क्रॉस करके रखेंगे क्योंकि ये मैच तो जीतना है भारत को किसी भी तरह से। भारतीय फैंस भी जो यही कह रहे हैं कि आठवीं जीत चाहिए और निश्चित तौर पर पुरानी कुछ भी चीज़ें हुई होंगी। दिलीप जी देखिए, सर भी कह रहे थे कि कुछ भी हुआ वो, और रोहित शर्मा ने भी कहा था सर साइकोलॉजिकली, हाँ
जी बिल्कुल, जो बीत गई वो बात गई। आ, एक इंपॉर्टेंट बात मैं बताना चाहूँगा, भारत ने जो सात मैच पिछले जीते हैं उनमें से छः मैचेस जो है हमने हमेशा पहले स्कोर किया है और पाकिस्तान को दबाव में लाया है सेकंड बैटिंग में।
जी जी।
केवल 2003 वर्ल्ड कप में सेंचुरियन में जो मैच हुआ था जहां भारत 273 रन का टारगेट चेस करने गया था, वही एक वर्ल्ड कप की एकमात्र ऐसा मैच है जहां पर भारत ने रन चेस की है।
हम्म हम्म
और तब भारत के पास बहुत धुरंधर बल्लेबाज हुआ करते थे, सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़, गांगुली और युवराज सिंह।
हम्म हम्म हम्म
उसमें द्रविड़ और गांगुली की बहुत इंपॉर्टेंट, द्रविड़ और युवराज की बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पार्टनरशिप थी।
हम्म हम्म
सचिन ने 98 रन किए थे, तो सेंचुरियन का मैदान था, शोएब
हम्म देखिए चलिए ये हम अपने ग्राफिक्स के माध्यम से बता रहे हैं अपने दर्शकों को वर्ल्ड कप उन्नीस सौ बयानवे में क्या हुआ था। सिडनी में 43 रनों से हमने पाकिस्तान को मात दी थी। वर्ल्ड कप 1996 में बेंगलुरु में उनतालीस रनों से शिकस्त दी थी। ये दूसरी हार जो है पाकिस्तान की। देखिए लगातार हम बता रहे हैं, वर्ल्ड कप 1999 में मैनचेस्टर में हुआ था मैच, आपको याद होगा दिलीप जी, सैंतालीस रनों से हराया था।
बिल्कुल बिल्कुल
और उसके बाद वर्ल्ड कप 2003 हुआ, सेंचुरियन का ग्राउंड जिसका आप जिक्र कर रहे थे, छह विकेट से हमने पाकिस्तान को पीट दिया था।
छह विकेट से
उसके बाद देखिए, उसके बाद 2011 की बात करते हैं, मोहाली का मैच 29 रनों से पाकिस्तान पराजित हुआ था। यहां पाकिस्तान अच्छा खेला था लेकिन 29 रनों से पराजित। 2015 में देखिए एडिलेड में 76 रनों से पाकिस्तान को हराया था। तो अब ये हम कह रहे हैं कि ये आठवीं जीत होगी क्या भारत की? मैनचेस्टर की देखिए 2019 का नवासी रनों से हरा दिया था।
नवासी रनों से हराया था।
तो ये हम लगातार दिखा रहे थे। सात जो जीत है वो हमने दिखाई कि किस तरह से भारत ने हराया पाकिस्तान को अब तक वर्ल्ड कप मैचों में। और ये वर्ल्ड कप कैसा होगा, क्योंकि भारत और पाकिस्तान आमने सामने है, एक इनिंग हो चुकी है, पाकिस्तान 191 पे ऑल आउट हो गया है और आपने जैसा बताया कि भारत को सावधानी भी बरतनी है लेकिन जीतना भी है। बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो दिलीप जी हमारे साथ जुड़े थे, हमारे क्रिकेट एक्सपर्ट भी हैं। और इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बंसल न्यूज पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।